है है लो फ्रेंट गुड मॉर्निंग आज मैं अपने वीडियो की सुरुवात इस प्यारे से फूल से कर रहे हूं एक जोरा प्लांट आज मैं एक जोरा प्लांट की रिपॉर्टिंग करूंगी तो यह देख सकते हैं मेरे पास तीन प्लांट है टीनों को एक साथ रिपॉर्ट और देखने में भी कफोई खुबसूरत लगते हैं यह स whereby पटीन कलर भी शुर्ट वटेलाजर में सिभीड़ democratic, उसके बाद फंगस साइड पाउडर डालूंगी तो देख सकते हैं मैं फंगस साइड पाउडर डाल दे रही हूं उसके बाद मैं कैल्सियम की कुछ दाने डालूंगी अभी फैकेट फार्ड इंट तो यह कैलσιयम के बीमे मैं कूछ दाने डालूंगी और यह साइड है और यह सिवेड यह साइड है इस मतलब दो डाल दे हूं कैलσιयम ब चाहे है कैलσιयम में कुछ दाने डाल दे रहे हूं प्लांट की ग्रोध के लिए अच्छा रहेगा और उसके बाद तोड़ा मैं पोटास डालूंगी तो ये देख सकते हैं मैंने पोटास भी लाया हुआ है इसके भी मैं कुछ हिस्सा डालूंगी तो एक चमस के करीब ये भी मैंने लिया है और मैंने बहुत ही अच्छी वेल्डरेंड मिटी त्यार की हुई है और ये मेरा निव वाला है उस तीनों कोई कठे लगाऊंगी तो चलिए इसकी कटिंग काट कर ले रहा है और ये देख सकते हैं कितनी गंदी मिटी में लगी हुई है चिकनी मिटी में तो मैं अपने इस वेल्डरेंड मिटी में डाल दूंगी इसकी चिकनी मिटी तो सब कभर कर लेगा तो चलिए मै अच्छे से इसकी पहले चिकनी मिती तोड़ लेती हूं उसके बाद तब मैं लगा के दिखाऊंगी देख सकते हैं कितनी गंदी मिती है बहुत ही लबलवी चिकनी है इसमें देखिए जड़े बिल्कुल विकास नहीं कर रही थी खराब हो रहा था अगर मैं इसको ऐसे ही लग यही कारण है नर्सरी से लानी वद अचानक से मर जाते हैं प्लांट क्योंकि जड़ू का विकास तो हो नहीं पाता है तो आप मिती एक अच्छी वेल्डरेन तयार करिएगा तो मैं अच्छी मिती ली हूं ताकि इसमें जो जड़े जो खराब होई है उसका अच्छे से विक इसकी जड़ो का विकास बिल्कुल नहीं आ है और यह देख सकते हैं मैंने इसको गमले में से निकाल लिया है दूसरा वाला भी प्लांट मैंने वीडियो को कई बार में सूट किया था इस वज़े थोड़ा सा आपको इसकीप दिख रहा होगा तो देख सकते हैं इसमें पूरा यह रूट बाउंड हो गया था इसके कारण पतिया मेरी पीली हो रहे थी तो मैं आधी मिटी इसकी तोड़ कर निकाल लूगी उसके ब चेक करके उसको तोड़ के निकाल दीजिए उसके बाद लगाएंगे तो ऐसे ही आपकी जड़े तयार होंगी तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी है बिलकुल भुरुरी भुरुरी मिटी में अच्छे से जड़ो का अभिकास होता है और उस टाइप के मिटी में जड़ो निकाल लेती हूं तो फिर आपसे मैं मिलती हूं चलिए फ्रेंट तो देखे मैंने इसको भी निकाल लिया है तो इसकी विजड़े देखे मेरी बहुत अच्छे से विकास कर रही थी तो आप भी मेरी तरीके से वेल्डे मिट्टी में लगाएंगे तो आपका भी प्लांट अच्छा वाला लेजिएगा प्लांटर चलिए तब अच्छा वाला लेजिएगा प्लांटर चलिए तब इसमें से मिट्टी कुछ इसके आधे हिस्से एक भर लेती हूं तब फिर मिलती हूं । देख सकते हैं मैंने मिट्टी भी भर ली है और इसमें मैं तीनों अपने प्लांट को खड़ा कर लूँगों और उसकی बार एक एक करके उसकी बद मिट्टी डालूँगी तो ऐसे देख सकते हैं कि मैंने एक एक करके गंबले ने सारी प्लांट को खड़ी कर दिया हूँ देख सकते हैं इसका तो जड़ बिल्कुल नहीं बना था लेकिन फिर भी ग्रो हो जाएगा क्योंकि यह मेरे पास आया है और मेरे पास आने वाला कोई पौधा मरता नहीं है मैं उसको बहुत अच्छे से रिपोर्ड कर देती हूँ चलिए तो इसमें पूरा मिट्टी भर लेती हूँ उसके बाद तब मैं आपको दिखाती हूँ और यह 3 तीन कलर का है मेरा बहुत ही अच्छा है तो देख सकते हैं मैंने मिट्टी पूरे अच्छे से भर लिया इसको जब तक देख सकते हैं मैं अच्छे सी को दबा वाद 있죠 और अब protect कोई प्लांट करिएंगा तो स्कों तरह says सेलिका हैंका सेलिकर बाले अब ड्रभाद को ऊच्छं कर सकते हैं और यह मेरा पानी दिरी लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेर जरू करेगा और इसके से में इसे डियरियम रखेगा